The derivative of a periodic function with period T is a constant function, a periodic function with period T, a non-periodic function और none of these। तो सबसे पहले ये क्वेश्चन जो है periodic function के बारे में दिया गया है और periodic function क्या होता है कि आफ्टर सम टाइम वो अपनी वैल्यूज रिपीट करने लगता है। तो अगर मैं ये कहूँ कि अगर f(x एक periodic function है विद period T, तो f x plus T जो वैल्यू देगा वही f x देगा, यानी कि टी पीरियड के बाद f x की वैल्यू रिपीट होनी शुरू हो जाती है। तो ये periodic function की डेफिनेशन होती है। तो यहाँ पर period T given है। अगर इसके लिए एक हम एग्जांपल कंसिडर कर लेते हैं जो कि बहुत ही वेल नॉन एग्जांपल है, साइन एक्स, जिसका ग्राफ इस तरह से होता है और ये टू पाई के बाद अपनी वैल्यूज रिपीट करता है, चाहे पॉजिटिव वैल्यूज हो चाहे नेगेटिव वैल्यूज हो। तो यहाँ पर t equal to two pi हो जाएगा और हमने जो कंसिडर किया है वो साइन फंक्शन क्या है, तो f x हमने मान लिया है f x equal to sine x और f x plus two pi यानी कि टू पाई इंटरवल के बाद आ, इसके जो वैल्यू है वो साइन एक्स के ही इक्वल होंगी। अब हमें देखना है कि इसका जो derivative है एफ डैश एक्स यानी कि कॉस एक्स, कॉस एक्स क्या कांस्टेंट फंक्शन है? नो, तो ऑप्शन से आपका यहाँ पर डिस्कार्ड हो जाता है। अब periodic function with period T, इसका जो derivative है वो अब periodic function होगा with period T. As a result आप इसको यूज कर सकते हैं कि कोई अगर periodic function है तो उसका derivative भी सेम periodic होता है, यानी कि इसको एज ए रिजल्ट यूज कीजिए कि periodic function periodic periodic function functions या derivative derivative of periodic, इसके लिए मैंने प्राइम यूज किया, derivative of periodic function is again same period same periodic period function same period function. तो यहाँ पर ऑप्शंस भी आपका ट्रू हो जाएगा। यहाँ पर कहा है नॉन periodic function, ये गलत हो जाएगा सी ऑप्शन क्योंकि मैंने अभी आपको बताया इस रिजल्ट की हेल्प से, और D options none of these के कारण गलत है क्योंकि इसमें एक सही है। तो यहाँ पर जो राइट चॉइस है हमारी वो ऑप्शन बी है।